दोस्तों, मैं पद्मजा भुवनेश्वर ब्लेसिंग टीम से हम चर्चा कर रहे हैं torkom saraydaryan जी के द्वारा लिखी गई किताब कर्म और जन्म पुनर्जन्म के चैप्टर नंबर 17 जो है कर्म, कॉन्शियसनेस एंड कर्म है। उसमें हमने पिछला जो जाना था कि कर्म का कैसा रोल रहता है हमारे जो कॉन्शियसनेस के डेवलपमेंट में, आइए इसमें आगे और जानते हैं। लेखक लिख रहे हैं, टीचिंग से हमें यह पता चलता है कि कर्म को विचार और मानसिक ऊर्जा के द्वारा बदलाव या नष्ट किया जा सकता है। हमारे विचार की, विचारों की जो लाइट है उसके माध्यम से कर्म के डार्क वेव्स को लड़, हमें लड़ने में और नष्ट करने की हमें ताकत मिलती है। अतीत में हमारे जो भी ऋण रहे हैं, मतलब जो भी हमारे जो कार्मिक रिपेमेंट हमारी बाकी है, उसे हम लाइट और सर्विस के साथ भुगतान करके उन गलत कामों से बच सकते हैं। विचारों की ऊर्जा के द्वारा इस तरह का शुद्धिकरण का प्रक्रिया चेतना और जागरूकता, जागरूकता हमारी मतलब हमारी कॉन्शियसनेस को एक्सपेंशन में, कॉन्शियसनेस के एक्सपेंशन में अधिक से अधिक विकास की ओर हमें ले जाती है। मतलब हमारे जैसे जैसे हम प्योरिटी ऑफ थॉट होता है, हमारी थॉट जितनी क्लियर होती हैं, हमें वो उतनी जल्दी हमें इस सबसे बाहर निकलने का मौका मिल सकता है। लेकिन जब हम अंधेरे किरणों को नष्ट करते हैं अपनी ज़िंदगी को, तो हमें बेहद सावधानी बरतनी होगी, क्योंकि अगर जो हम किस लिए सावधानी बरतनी है दोस्तों, पुराने कर्म तो नष्ट हो गए, या फिर तो हम क्या करना है, अभी नया कोई कर्म, बुरा कर्म ना करें या पूरा डार्क वेव्स ना क्रिएट करें, उसके लिए हमें बहुत केयरफुल रहना होगा। क्योंकि अगर हमने कोई भी नया एक भी किरण डार्क, डार्क वेव अगर हमने क्रिएट किया तो वो हमारे जो पुराने कर्मों को पुनर्जीवित कर देती है और हमारी जो ट्रैवलिंग, जो हम हमारे स्पिरिचुअल ट्रैवल के आध्यात्मिक जो हमारी यात्रा चल रही है उसमें एक केओटिक स्टेट बनाती है और हमारी एक रोड़ा अटकाती है। तो सिर्फ यही कारण है दोस्तों कि हमें अपने पुराने वाइसेस की तरफ नहीं जाना है। तब के मार्ग पे पवित्रता ही ट्रैवलर्स का कवच है। जो हमारी, जब हमारी जर्नी है स्पिरिचुअल जर्नी के रास्ते में, सिर्फ हमारी प्योरिटी ही हमारी मतलब एक कवच या शील्ड की तरह काम करता है। विचारों की पवित्रता के साथ एक व्यक्ति को एक सेंसिटिव एंटीना बनाने का प्रयास करना चाहिए। और ये एंटीना मतलब ऐसा कोई इमेजिनेशन नहीं है, कोई फिगमेंट ऑफ इमेजिनेशन नहीं है, बल्कि जो इस महान विचारक या सच्चे विचारक रहते हैं उनके पास एंटीना डेवलप होता है, जो विभिन्न स्तरों में या विभिन्न आयामों में जाकर उनके पास वो विभिन्न भिन्न भिन्न संकेतों को वो समझ के डिकोड कर पाते हैं।
द टीचिंग का कहना है द ग्रेट वंस या जो या या द चोजन वंस जो भी आप कहें, उनके पास सेवन फोल्ड एंटीना होता है जो विचार और विचारों की कई आयामों से आकर्षित करते हैं। मतलब इट्स लाइक जो जो भी एक महान विचारक है, विवेकानंद हो गए, पत्री जी हो गए, जो जो भी हम जिनका भी अब नाम लें, वो महान विचारक जो भी रहे हैं हमारे पृथ्वी में जो मिले हमारे ग्रह में, उन सब का जो एक उनके पास एक सेवन फोल्ड का एंटीना होता है जिसमें वो डिफरेंट लेवल के कॉन्शियसनेस के थ्रू वो कनेक्शन बना पाते हैं और वहाँ से इंफॉर्मेशन डिकोड कर सकते हैं। और लेखक ये भी लिख रहे हैं, हमें अगर कभी भी कोई क्रिएटिव काम में लीन होने से पहले, मतलब कोई भी अगर क्रिएटिव जॉब अगर हम करना चाह रहे हैं तो बेहतर होगा कि हम अपने एंटीना का डेवलप कर लें, क्योंकि ये मस्तिष्क से इन जो हमारी एंटीना जितनी डेवलप होगी, हमारी जो क्रिएटिविटी है वो उतना ही सुंदर और निखर के आएगा। तो हमें ये कैसे किया जाए दोस्तों? इसके लिए हमें एक जो अंतरिक्ष के एक संवेदनाशील प्रकाश की की किरण का एक कल्पना करना होगा। मतलब एक एक लाइट सोर्स आपके जो आपके ब्रेन के साथ कॉन्शियसनेस का कनेक्शन बन रहा है और वो हमारे फाइनली हमारी इनर कॉन्शियसनेस को भी जागृत कर सकता है। और ये धीरे धीरे विद प्रैक्टिस हम अपने एंटीना को विभिन्न स्थानों में प्रोजेक्ट करना भी सीख जाएंगे और प्रकाश के भिन्न भिन्न स्टेशन में हम कनेक्ट करके डिफरेंट टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन जो हमें मिलती हैं, मतलब हमारी इंट्यूशन डेवलप होती है, हमारी जो इन्फॉर्मेशन हमें आती है, हम उसको डिकोड कर सकते हैं और उन लेयर बाय लेयर हम उसमें से आगे निकल सकते हैं। और जैसा जैसा हम आगे बढ़ते हैं तो वेरियस स्टेशन के साथ ट्यून करने करके हम अपनी अपनी जो चेतना को संचारित कर सकते हैं। मतलब ये हमारे लिए पॉसिबल होगा विथ प्रैक्टिस, जब हम हमारा एंटीना डेवलप करें और वो डिफरेंट लेवल्स में हम कनेक्शन बना के जब हम करें तो हमें ये थोड़े समय बाद ये हमारे लिए पॉसिबल होगा। इस तरह के मतलब इसी तरह से ही एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर मान लीजिए वो फिलोसॉफी की बात कर रहा है एंड विदाउट एनी हेल्प, तो कैसे कर रहा है? क्योंकि वो विभिन्न स्टेशन में वो कनेक्ट करके वो इन्फॉर्मेशन उनके दिमाग में आ सकती है। जो जो यूनिवर्सल यूनिवर्सल कॉन्शियसनेस के पास सारी इन्फॉर्मेशंस हैं तो वो उनके पास वो आता है और वो डिकोड कर सकते हैं। न केवल हमारी चेतना बल्कि हमारे विचार और विभिन्न परिस्थितियों के हिसाब से बदलता है। मतलब बोथ चेतना और हमारे थॉट्स जो आउटर स्टेट जैसा रहता है उस तरह से हमारे चेंज होता है। मतलब हमारी बाह्य कंडीशन कैसी है, हमारी इनर कंडीशन कैसी है, मतलब बाहर किस जगह पे है हम, मान लीजिए मॉल में हैं, हम घर में हैं, सिनेमा हॉल में हैं, पहाड़ों में हैं, नदी के पास हैं, किसी जैसा है जगह पे हम रहते हैं, हमारी हमारी जो थॉट वैसी रहती हैं और हमारी इनर फीलिंग क्या चल रहा है, हम किस तरह के इमोशन के साथ हैं, उसमें भी हमारी इनर फीलिंग वैसा, हमारे थॉट्स एंड हमारे कॉन्शियसनेस उसी से अफेक्टेड होती हैं। तो ये जब हम हम इस चीज़ों में हमारे थॉट, हम डिफरेंट वे में माने हमारी थॉट्स रहती हैं। तो हमें हमेशा ही ये कोशिश करनी होगी कि या फिर ऐसे कंडीशंस हमें खोजनी होगी जिसमें हम अपने सबसे अच्छे विचारों को रख सकें, तभी हम ये जो कॉन्शियसनेस डेवलप करने में या फिर एक्सपेंशन करने में पॉसिबल होगा। लेकिन ये भी सही बात है कि अगर आप एक ब्लिसफुल स्टेट में हैं तो आप मेडिटेशन कर रहे हैं और ब्लिसफुल स्टेट में हैं, बट मेडिटेशन ख़त्म होने के बाद आप अब घर के जो आपके जो दैनंदिन जो ज़िम्मेदारी है उसके काम कुछ याद आएँगे, कुछ होगा, कुछ और एक चीज़ है, कोई एक काम करना है, कुछ भी है, वो सब होगा। तो वो सब चीज़ों के बाद अगर आप ये क्लैरिटी नहीं हो पाती है या फिर आपको ये नहीं मिल पाता है तो इसको ऐसा अब हमेशा ही ब्लिसफुल स्टेट में रहना हमारे लिए पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो उस समय हमें ये विथ प्रैक्टिस ये भी संभव है कि हम प्रैक्टिस एंड विल पावर दोनों ही चाहिए होगा, हम हमेशा ही वैसा ब्लिसफुल स्टेट को मेंटेन करने में भी हम पॉसिबल हो पाए। चेतना ऐसे क्षेत्र में अधिक नष्ट स्पष्ट रूप में फैलती है और कार्य करते हैं जिसमें एक दूसरे के साथ विचार का टकराव ना हो। मतलब कोई कॉन्फ्लिक्ट अगर थॉट्स हमारे दिमाग में चल रहा है, दो थॉट्स हैं जो एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हैं, ऐसा चल रहा है, तो फिर वहाँ पे थॉट या कॉन्शियसनेस की प्योरिटी पॉसिबल नहीं हो पाती। तो हमें उच्च और सिद्ध विचार हमारी जो चेतना के एक्सपेंशन के लिए ज़रूरी है। भविष्य में इस तरह से जो हमें इस तरह का हेल्प पॉसिबल होगा, लेखक लिख रहे हैं इस तरह का हेल्प लोग ले पाएँगे। फॉर एग्जांपल एक एक सर्जरी हो रही है तो वो जो सर्जन है उनको आउटसाइड उनको बॉडी के अंदर का जैसे हेल्प में मतलब एक सर्जरी करके उनको बाहर से देख के यहाँ पे सर्जरी होगा डिसाइड करते हैं, तो वहाँ पे वो आश्रम में जो उन्नत लोग हैं या जिनके पास इंफॉर्मेशंस है ऑलरेडी, जो मुनि ऋषि हैं, उनके साथ भी वो कनेक्शन बना के भी ये काम वो कर पाएँगे। तो ये ध्यान रखना बहुत रोचक होगा कि कर्म अक्सर इंटरफेयर करता है, मतलब इस तरह के जब हमारे जो थॉट होता है हमारे कॉन्शियस कॉन्शियसनेस का डेवलपमेंट के वगैरह में कर्म का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है। वो कई बार हमारी चेतना को वो अवरुद्ध करता है और कई बार हमें चेतना को, हमारी चेतना को प्रकाशित करता है। मतलब फॉर एग्जांपल एक एग्जांपल के तरह ले ले तो इसको अच्छे से समझ जाएँगे कि इंटेलिजेंट आदमी वो फेल होता है। क्यों फेल हो रहा है? उसने वो उसने उसने एक इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को मिस कर दिया। वो क्या कहेंगे हम इसको, उसके कॉन्शियस ने उसको उसका अवरुद्ध किया, मतलब उसके कर्मा ने उसको वो इम्पोर्टेंट पॉइंट को मिस करने के लिए बाध्य किया। और और एक लेस इंटेलिजेंट आदमी ने, जिसके अब भविष्य अंधकार ही दिख रहा था, कोई चांस ही नहीं था उसको सक्सेसफुल होने का, पर वो ऐसा कुछ कर जाता है कि उसके लिए वो सक्सेसफुल हो जाता है। वो क्यों हो रहा है? क्योंकि उसके कर्म ऐसे रहे हैं जो उसको इन्फ्लुएंस करती है ऐसा कुछ चेंजेस खुद में लाने के लिए, ताकि वो सक्सेस उसके पास आ जाए।
तो हमें सब कर्म को या हम इसमें से क्लियर यही है कि कर्म के कारण एक हमें हमारी जो चेतना का कभी कभी पर्दा पड़ जाता है, हम अकल पे पर्दा पड़ जाता है कभी कभी बोलते हैं, या फिर हमारी अकल मतलब खुल गई, या फिर कोई एक तो मतलब कोई एक इन्फॉर्मेशन हमारे पास आ गया, वैसा भी होता है। तो उदाहरण के लिए अगर कर्म के कारण एक व्यक्ति मरने वाला है और या वो मतलब कर्म के कारण वो मरने वाला है तो क्या करता है, वो कोई एक गलत काम करेगा और मर जाएगा। दूसरी ओर अगर उसको मरना नहीं है, उसके कर्म की वजह से उसको मरना नहीं है, तो उस खतरनाक कंडीशन में भी उसके पास मदद आ जाती है। मतलब वो इनर गाइड उसको इनर उसका जो वो आदमी का इनर गाइड को वो पता चल जाता है कि ऐसा कुछ मुश्किल आने वाला है, तो वो या तो उस कंडीशन में वो थोड़ी देर लेट पहुंचता है या फिर पहले निकल जाता है, ऐसे बहुत तरह से हेल्प आ जाती है। तो आदमी को अपने कर्म और संपत्ति का कुछ व्यवस्था करने के लिए भी प्रेरित कर लेता है। मतलब अगर मान लीजिए किसी को पता चल गया कि वो मरने वाला है, सपोज दो दो महीने में मरने वाला है, पता चल गया, कुछ एक इंडिकेशन उसको आ गया, तो इन दैट केस वो क्या कर सकता है, वो मरना इसका फिक्स्ड है, तो वो केयरफुल हो जाता है कि वो अपने लिए कुछ और कर ले या उनके फैमिली मेम्बर्स के लिए कुछ कर ले, या फिर उसका कुछ वो एक आ, आ, मतलब अपनी लाइफ को आगे जो बाकी उसके ऊपर डिपेंडेंट लोगों हैं उनके लिए कुछ करने में वो सक्षम हो पाता है। और आ, या फिर कई बार तो ऐसा भी होता है कि स्वस्थ होने के बाद भी उसको मृत्यु का के बारे में वो कभी भी नहीं सोचता और उसको कभी भी वो मृत्यु आ जाती है। जब हमारे पास ऐसा कर्म हमारे रहते हैं तो हमारे पास वो इन्फॉर्मेशन हम कभी कई कई बार हम डिकोड नहीं कर पाते हैं। तो दोस्तों क्या इम्पोर्टेंट है, कर्म इम्पोर्टेंट है, प्लस हमारी इनर गाइड को जागरूकता या फिर हमारी जो अवेयरनेस की जागरूकता हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। और ये जागरूकता हमें किस तरह से आती है, कोई प्रोनाउंसिएशन होता है या फिर कोई ड्रीम आता है या कोई एक्सपीरियंस आता है, तो हमें उसकी पहचान करने में हम उसको सक्षम हो पाते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, बस आगे की चर्चा हम आगे करेंगे। तो तब तक दोस्तों स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, धन्यवाद।